हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो दोस्तों हम बात करेंगे पति पत्नी के रिश्तों के बारे में। किसी भी कारणवश तलाक की नौबत आ जाती है, वह कारण कौन-कौन से हैं आज के Social Media के ज़माने में, नए ज़माने में तलाक के क्या कारण हो सकते हैं, हम इसमें चर्चा करेंगे। आज हम समझेंगे तलाक के नए कारण। अब नए कारण की बात, पहले तलाक के क्या कारण थे वह आपको पता है। नए ज़माने में तलाक कैसे कैसे हो सकते हैं इसके बारे में भी जान लें, और तलाक कैसे बचें, बचने का भी बताएंगे कि वो कौन सी परिस्थितियां होती हैं जिसमें पति पत्नी के बीच तलाक की नौबत आ जाती है और उसके बाद तलाक हो जाता है। हम तलाक के कारण बताएंगे और साथ साथ कैसे बचना है इसको भी बताते हुए हर पॉइंट के साथ चलेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, आप सभी को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज करवा चौथ का दिन है, स्पेशली पति पत्नी के रिश्तों को कैसे बनाए रखना है, एक दूसरे के साथ कैसे रहना है, सब कुछ इस वीडियो में मैं कवर करूंगा। यकीन मानिए इस वीडियो को पूरा देखिए, टूटता हुआ रिश्ता भी बच जाएगा, मेरी गारंटी है। अगर किसी के बीच में रिश्ता टूट रहा है, बिखर रहे हैं परिवार, तो उसको रोकने के लिए यह वीडियो खास तौर से आज करवा चौथ के दिन लाने का मेरा उद्देश्य ही है। तो वीडियो को पूरा देखें, एंड तक देखें। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और हो सके तो किसी और को यह सुविधा देना चाहते हैं तो उसको शेयर कर दें। शेयर करेंगे तो उसको भी यह जानकारी मिलती रहेगी। किसी प्रकार कोई डाउट्स है तलाक से संबंधित या किसी भी टॉपिक से संबंधित डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए तो वीडियो, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बात करेंगे हम कि तलाक क्यों होते हैं, तलाक के क्या कारण हैं। तो सबसे पहले नए कानून, नए ज़माने में एक बहुत ही तगड़ा आ गया है extra affair. Extra affair, affair की बात समझ रहे हो ना, लव, प्रेम, दिल। यह जो एक्स्ट्रा अफेयर है यह काफ़ी हद तक क्या लगभग लगभग 90% तक तलाक का कारण बनता है। कोई भी पार्टनर होता है, चाहे वह पत्नी हो या पति हो, अगर इनके बीच में कहीं से लव वाला मैटर आ गया है तो निश्चित मानिए कि इनके बीच में दरार आ जाएगी।
और दरार आने का जो एक फैक्ट है, अभी इसमें हो सकता है शादी के पहले भी उनका किसी से अफेयर रहा हो, शादी के बाद अफेयर हुआ हो, दो तरह के अफेयर हो सकते हैं। शादी के पहले जो अफेयर था ठीक है, कुछ हद तक तो सही है, चलिए भाई शादी नहीं तो हो गया, लेकिन अगर शादी के बाद भी वो कंटिन्यू रहता है तो यह कहीं ना कहीं घातक हो सकता है दोनों पार्टनर के लिए। तो हो सके तो अफेयर वाली बात जहां है, आप एक को चुनें और उसी से शादी करें, उसी से सब कुछ अपना रखें। अगर आप एक दूसरे के प्रति विश्वास बना कर रखेंगे तो यकीन मानिए कि तलाक जैसी नौबत कभी नहीं आएगी। तो एक्स्ट्रा अफेयर से हमेशा बचें, शादी के बाद भी और शादी से पहले भी। शादी से पहले हुई है, गलती हुई है, चलिए कोई बात नहीं, शादी हो गई उसके बाद आप ज्यों का त्यों उसको छोड़ दीजिए और नए सिरे से एक नई ज़िंदगी शुरू करिए। दूसरी बात दोस्तों आती है Social Media वाली बात। Social Media दोस्तों आज के समय में हर परिवार में हर सदस्य के पास, लगभग लगभग सभी के पास मोबाइल हो गई, चाहे पति हो चाहे पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, माँ बाप, भाई, बेटा, लड़के, सबके पास मोबाइल आ गई है। अब मोबाइल पर Facebook, YouTube, WhatsApp, Twitter, Instagram, Telegram, दुनिया भर के सोशल प्लेटफॉर्म आ गए हैं। अब इनमें हमें समझना है कि अगर आप दोनों एक दूसरे से पति पत्नी हैं, एक दूसरे को समय दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा घर में रहें तो मोबाइल को आउटसाइड रखकर एक दूसरे से बातचीत करें, फ्रेंडली दोस्त बनकर रहें। एक इरिटेट नहीं कि मैं तुम्हारा पति हूँ तो मैं तुमसे कम नहीं हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप कमा रहे हैं ठीक है, पत्नी कमा रही है ठीक है, लेकिन जब आप घर में आएँ तो सारी बातों को अलग रख के आप एक दूसरे का सहयोगी बने, आप एक दूसरे का मनोरंजन बने। ये नहीं कि मोबाइल आ गए टिक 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 मोबाइल में हम मनोरंजन देख रहे हैं, नहीं, जब आप दोनों एक साथ हैं तो किसी अन्य मनोरंजन की ज़रूरत ही नहीं है। आपसे बड़ा मनोरंजन उस प्लेटफॉर्म पे facebook, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे नहीं मिलेगा। सबसे बड़े मनोरंजन आप दोनों हैं। अगर आप दोनों के बीच में अगर मोबाइल आती है, अगर आप दोनों के बीच में मोबाइल है तो फिर आपके बिगड़ते रिश्तों को कोई बना नहीं सकता है। हम दोस्त खोजते हैं facebook पर, फ्रेंड कोई अगर एक्सेप्ट कर ली कोई लड़की, हाँ एक्सेप्ट कर ली, अब उसको hi hello, video calling, WhatsApp calling क्या है?
ये कहीं ना कहीं आपके अंदर जो आपके पार्टनर है, जो आपके पति पत्नी है, वह आपकी तरफ झुकाव नहीं रखते हैं, इसलिए आप Social Media पर अपने फ्रेंड ढूंढते हैं। ऐसा नहीं, आप ऐड देखते होंगे Social Media पर तमाम ऐड आते हैं कि अकेले हैं, तन्हाई दूर करना चाहते हैं, इस ऐप को डाउनलोड करिए, चैट करिए। ऐसा नहीं, आपके पास मोबाइल है, घर में आते हैं उसको साइड में रख दीजिए, आपस में बात करिए। आप वही रील देखते होंगे, यार नाच रही है, गा रही है, क्या है? आप अपने अपने पास गाना लगाकर मस्ती करिए, नाचिए, डांस करिए, एक दूसरे से घुल मिलकर रहिए, इतना मिलकर रहिए कि प्यार बना रहे, Social Media की ज़रूरतें नहीं पड़ेगी। और सबसे कारण बन सकता है Social Media आज के ज़माने में एक दूसरे की सौतन बनकर हुई है, सौतन बन गई है। किसी से कोई बात नहीं कर, चार दोस्त आपस में हैं, चारों लगे हैं बात, टिकटॉक टिकटॉक कर रहे हैं, देख रहे हैं, स्क्रॉल कर रहे हैं वीडियो। ये क्या है? आपका समय और आपके रिश्तों को खाता हुआ चला जा रहा है ये Social Media का प्लेटफॉर्म। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इससे बचने का प्रयास करें। अगर नहीं आप करेंगे तो कोई दूसरा पार्टनर Social Media प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा, फिर आप दोनों में तलाक का कारण बन जाएगा। ये ध्यान रहे कि हमारा मोबाइल घर में आते ही साइलेंट होना चाहिए। हम दोनों आपस में मनोरंजन करेंगे, वही टू the best होगा। अगले दोस्तों अगर बात करें हम, दूसरी बात आती है कि Social Media पर कुछ लोग Social Media पर कुछ लोग फेमस होना चाहते हैं। आप देखिए, Social Media पर फेमस होने की बात कुछ हद तक ठीक है। अगर कोई व्यक्ति पढ़ाई कर रहा है तो कभी डांसर नहीं हो सकता, कोई डांसर है तो कोई भी टॉपर नहीं हो सकता, पढ़ने में टॉपर नहीं हो सकता, कोई इंजीनियर है तो मेडिकल में नहीं जा सकता है। यानी कि किसी न किसी व्यक्ति के अंदर एक न एक ऐसी प्रतिभा छुपी हुई है जिसको अगर वह पहचान ले तो उसी क्षेत्र में वो आगे जा सकता है। अगर वह डांसर है और आप उस ज़बरदस्ती पढ़ाई करवा रहे हैं तो बिल्कुल नहीं, हो सकता है वह डांसर के क्षेत्र में आगे चला जाए। इसलिए Social Media प्लेटफॉर्म पर अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं, ज़्यादा से कम समय में ज़्यादा तरक्की करना चाहते हैं, social media is the best famous बनने के लिए। कोई डांस कर रहा है, कोई रील बना रहा है, कोई गाना गा रहा है, कोई वीडियो यूट्यूब बना रहा है, यूट्यूब पर वीडियो बना रहा है, पढ़ाई लिखाई करवा रहा है, कुकिंग करवा रहा है, या किसी भी तरह का कोई भी एक्टिविटी Social Media प्लेटफॉर्म पर अगर कर रहा है तो उसको करने दीजिए। लेकिन किस लिए? फेमस होने के लिए, पैसे कमाने के लिए। यहाँ पर पैसे बहुत सिंपल, अगर पैसा कमाने के लिए Social Media में यूज कर रहा है तो करने दीजिए ना, क्यों उससे इरिटेट कर रहे हैं, क्यों उससे तंग परेशान कर रहे हैं? उसका सपोर्ट करिए। अगर उसके अंदर कोई भी गुण है तो सपोर्ट करिए। जैसे मैं, मैं अगर आपको यूट्यूब पर पढ़ा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, तो मैं ही कर सकता हूँ। मैं कोई रील डांस वाली रील नहीं बना पाऊँगा, लेकिन अगर कोई डांस वाली रील बनाता है तो वो पढ़ा नहीं सकता है। इसलिए इस बात को ध्यान रखते हुए Social Media प्लेटफॉर्म पर अगर पैसा कमाना है तो क-, तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि आप इसमें एक दूसरे का सहयोग करें। अगर पत्नी रील बनाकर डांस कर रही है तो क्या बुराई है, किसकी इज्जत जा रही है? आपके घर में खाने को नहीं रहेगा तो क्या पड़ोसी आपको दे देगा? जो कहता तुम्हारी इज्जत जा रही, जाने दो। जब आप एक दिन सेलिब्रिटी बन जाएंगे तो वही लोग आपसे सेल्फी लेने के लिए तरस जाएंगे। इसलिए अपने पार्टनर के प्रति विश्वास रखें, अगर वो अच्छा काम कर रहा है Social Media पर तो उसका सपोर्ट करें। दूसरी बात, चुगली वाली है। अब देखिए, चुगली की बात आती है, ये तो अक्सर लड़कियों की एक आदत होती है, इनकी बात उनके पास, इनकी बात उनके पास। चुगली कतई न करें। अपने पति की बुराई आप अपने मायके बता रही हैं, अपनी सहेलियों को बता रही हैं, आपका रिश्ता नहीं चलेगा। आप पति पत्नी के बीच में दोनों में अनबन हुई है, झगड़े झंडे हुए हैं, तो तीसरे को बताकर आप क्या साबित करना चाहते हैं? आप आपस में बात करके उसको समझौते के आधार पर वहीं ख़त्म करिए। दो चार दिन रिश्ते रिश्ता हो जाता है, ठीक है, लेकिन आप उसको लाइफ टाइम अगर बनाने का प्रयास करेंगे, मम्मी मेरे पति मुझको मारे, मुझको ये सामान नहीं ला कर दे, अब आपकी मम्मी ला कर दे देंगे वो सामान, जब देंगे आपके पति ही देंगे। तो इसलिए अपने पति की बुराई किसी और से करना और फिर घूमते घूमते एक गोल चक्कर लगाते हुए फिर वहीं पर आ जाना, होना तो समझौता है। ये देखो, अगर समझौता नहीं करेंगे तो तलाक हो जाएगा, और जब तलाक होगा तो ये मत सोचिए कि आपको दूध का धुला हुआ मिल जाएगा। आप यहाँ पर तलाक करके जा रही हैं और सोच रहे हैं कि मुझे एक अच्छा पति मिलेगा, एक अच्छी पत्नी मिलेगी। नो, इम्पॉसिबल, कभी नहीं हो सकता है। तलाक की शादियाँ हमेशा ऐसे ही जाती हैं, ज़िंदगी चौपटानंद हो जाएगी। जहाँ पर तलाक करके जाएंगे शादी करने के लिए, वो कहेगा ना दूसरी शादी करके, जब तुम अपने पति की पहली पति की नहीं हुई तो मेरा क्या होगी। इसलिए हो सके ज़्यादा से ज़्यादा तलाक की नौबत ना आए, इसलिए ये चुगली वाला धंधा छोड़ दो, मत कहो किसी से, रिश्ते बिखर जाएंगे, कोई पूछने वाला नहीं मिलेगा, ऐसे ही घूमते रहोगे तुम। अगली बात दोस्तों, पार्टनर की, जो आपका पार्टनर है उसकी बात को अपने तक ही सीमित रखें। कोई बात हुई, कोई बात नहीं, आपस में बातचीत करके मामले को हल किया जा सकता है। अगर आप उस बात को कहीं और पहुंचाएंगे, फिर वह बात घूम के वही बात बताया हूँ कि वहीं आएगी। मतलब पार्टनर की जो भी बातें होती हैं हमेशा गोपनीय बातें होनी चाहिए, कभी कोई फैक्ट बाहर नहीं जाना चाहिए। जैसे झगड़ा हुआ, पत्नी को घिसरा के बाहर दो झापड़, अब पांच लोग देख रहे हैं, उस महिला की भी इज्जत को ठेस पहुंची है। इसलिए अगर आप दो चार झापड़ मारना तो घर में मार लीजिए, बाहर हंसते हुए नहीं करिए।
यदि अगर आप पहली बार पत्नी को मारते हैं, सबके सामने मारेंगे, तो आपकी गैर मौजूदगी में या चाहे आपके सामने ही कोई व्यक्ति मार सकता है। आपका भाई मारेगा, देवर मारेगा, कोई भी व्यक्ति मार सकता है। क्योंकि जब पति इज्जत नहीं करेगा, जिस पत्नी की इज्जत पति नहीं करता है पूरे परिवार नहीं करते हैं, और जिस पत्नी की इज्जत पति करता है सभी उसके परिवार की इज्जत करते हैं। इसलिए हमेशा एक दूसरे का सपोर्ट करिए। यही बात पत्नियों पर लागू होती है। अगर नैहर में अपने मायके में अगर वो अपने पति की इज्जत नहीं करेगी तो सभी लोग उसको जमाई वगैरह धिक्कारेंगे। अगर वो वहाँ पर लड़ जाती है उसकी इज्जत के लिए तो उन परिवार में भी उसकी शान बनेगी, भाई देखो ये अपने पति के खिलाफ कुछ नहीं सुन रही है, कुछ गलत सलत नहीं सुन रही है, ये है असली नारी। तो आज की वीडियो में आपने क्या समझा कि एक्स्ट्रा अफेयर जो लव मैरिज वगैरह होते हैं, लव होते हैं, इनसे दूरी बना लीजिए। शादी ब्याह हो गया भैया दूरी बना लो, किसी पार्टनर को खोजने की जरूरत नहीं। अगर आपको खुश रहना है तो आप अपनी पत्नी को पार्टनर बनाए हो, उसी के साथ सब कुछ करो। अगर आपको रील डांस देखना है तो अपनी पत्नी के साथ डांस करो ना, कौन रोकता है? आप अपनी पत्नी के साथ गाना गाओ, अपने पति के साथ गाना गाओ, सारे मनोरंजन पति पत्नी के साथ होने चाहिए, तो कभी ज़िंदगी स्वर्ग बन जाएगी। सारी ज़िंदगी यही है भाई, और कुछ नहीं। Social Media प्लेटफॉर्म पर जाने की क्या ज़रूरत है? आप घर में आए हैं तो एक दूसरे का सपोर्ट करिए, साथ दीजिए। Social Media फेमस होना अच्छी बात, हो जाइए, कौन रोक रहा है, होइए फेमस। जो आप पूरी सर्विस में साठ साल की साठ साल की नौकरी में नहीं पाएंगे, वह आप एक दो साल में पा सकते हैं Social Media प्लेटफॉर्म से। शोहरत। चुगली तो किसी को नहीं करनी चाहिए, पति पत्नी या किसी भी रिश्ते में चुगली आनी ही नहीं चाहिए, नहीं तो कूटा जाएगा। पहले चुगलखोर नहीं, पहले चुगलखोर कूटते हैं लोग। पार्टनर का एक दूसरे के साथ विश्वास बनाए रखें। तो आज के ज़माने का जो है तलाक के नए कानून, तलाक के जो नए कारण हैं, उनको मैंने आपको बताया और काफ़ी अच्छे तरीके से आपको समझाने का प्रयास किया हूँ। किसी भी बात से अगर मेरी भावनाओं से आपको आहत पहुँची हो तो उसके लिए क्षमा चाहेंगे, क्योंकि इस वीडियो को लाना जरूरी था। और ख़ासकर आज करवा चौथ के दिन आप सभी को एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप पति पत्नी आज से एक नए जीवन की शुरुआत करें, यही मेरी हृदय से कामना है। जय हिंद दोस्तों, नमस्कार।